नमस्कार। श्रीमद् Valmiki Ramayan अखंड पाठ के अंतर्गत आज का हमारा सर्ग है पंच पंचाश, पचपनवा सर्ग उत्तरकांड से। आज के सर्ग में एक और कहानी है जिसके अनुसार हम देखेंगे राजा निमि और वशिष्ठ का एक दूसरे के श्राप से देह त्याग। तो चलिए प्रारंभ करते हैं आज का पाठ। एष ते नृगशापस्य विस्तरो अभिहितो मया, यद्यस्ति श्रवणे श्रद्धा शृणुष्वेह परां कथाम्। एवमुक्तस्तु रामेण सौमित्रिः पुनरब्रवीत्, तृप्तिराश्चर्यभूतानां कथानां नास्ति मे नृप। लक्ष्मणेनैव मुक्तस्तु राम इक्ष्वाकुनन्दनः कथां परमधर्मिष्ठां व्याहर्तुमुपचक्रमे। आसीद् राजा निमिर्नाम इक्ष्वाकूणां महात्मनां पुत्रो द्वादशमो वीर्ये धर्मे च परिनिष्ठितः। तो श्री राम ने अब लक्ष्मण से कहा, राजा नृग की कथा विस्तार पूर्वक सुनाने के बाद कि लक्ष्मण, इस तरह मैंने तुम्हें राजा नृग के शाप की कथा सुनाई, यदि सुनने की इच्छा हो तो एक और कथा सुनाता हूँ, उसे भी सुनो। तो श्री राम के ऐसा कहने पर सुमित्रा कुमार फिर बोले, नरेश्वर, इन आश्चर्यजनक कथाओं के सुनने से मुझे कभी तृप्ति नहीं होती है। तो लक्ष्मण के इस प्रकार कहने पर इक्ष्वाकु कुल नंदन श्री राम ने पुनः उत्तम धर्म से युक्त कथा कहनी आरंभ की। बोले, हे सुमित्रा नंदन, महात्मा इक्ष्वाकु पुत्रों में निमि नामक एक राजा हुए हैं जो इक्ष्वाकु के बारहवें पुत्र थे। वे पराक्रम और धर्म में पूर्णतः स्थिर रहने वाले थे। स राजा वीर्य संपन्नः पुरम देव पुरोपमं निवेशयामास तदा अभ्यासे गौतमस्य तु। पुरस्य सुकृतं नाम वैजयन्तम् इति श्रुतं निवेशं यत्र राजर्षिर्निमिश्चक्रे महायशाः। तस्य बुद्धिः समुत्पन्ना निवेश्य सुमहापुरं यजेयं दीर्घसत्रेण पितुः प्रह्लादयन्।
ततः पितरमामन्त्र्य इक्ष्वाकुं हि मनोहसुतं वसिष्ठं वरयामास पूर्वं ब्रह्मर्षिसत्तमम्। अनन्तरं स राजर्षिर्निमिरिक्ष्वाकुनन्दनः। अत्रिमङ्गिरसं चैव भृगुं चैव तपोनिधिम्। आगे कहते हैं श्री राम कि उन पराक्रम संपन्न नरेश ने उन दिनों गौतम आश्रम के निकट देवपुरी के समान एक नगर बसाया। महायशस्वी राजर्षि निमि ने जिस नगर में अपना निवास स्थान बनाया, उसका सुंदर नाम रखा गया वैजयंत। इसी नाम से उस नगर की प्रसिद्धि हुई। देवराज इंद्र के प्रासाद का नाम वैजयंत है और उसी की समता से निमि के नगर का भी यही नाम रखा गया। उस महान नगर में को बसाकर राजा के मन में यह विचार उत्पन्न हुआ कि मैं पिता के हृदय को आह्लाद प्रदान करने के लिए एक ऐसे यज्ञ का अनुष्ठान करूँ जो दीर्घ काल तक चालू रहने वाला हो। तदनंतर इक्ष्वाकु कुलनंदन राजर्षि निमि ने अपने पिता मनुपुत्र इक्ष्वाकु से पूछकर अपना यज्ञ कराने के लिए सबसे पहले ब्रह्मर्षि शिरोमणि वशिष्ठ जी का वर्ण किया। उसके बाद अत्रि, अंगिरा तथा तपोनिधि भृगु को भी आमंत्रित किया। तमुवाच वशिष्ठस्तु निमिं राजर्षि सत्तमं वृतोऽहं पूर्वमिन्द्रेण अन्तरं प्रतिपालय। अनन्तरं महाविप्रो गौतमः प्रत्यपूरय। वसिष्ठोऽपि महातेजा इन्द्रयज्ञमथा करोत्। निमिस्तु राजा विप्रांस्तान् समानीय नराधिपः। अयजद्धेमवत्पार्श्वे स्वपुरस्य समीपतः। पञ्चवर्षसहस्राणि राजा दीक्षामथा करो। तो उस समय ब्रह्मर्षि वशिष्ठ ने राजर्षियों में श्रेष्ठ निमि से कहा, देवराज इंद्र ने एक यज्ञ के लिए पहले से ही मेरा वर्ण कर लिया है, अतः वह यज्ञ जब तक समाप्त न हो जाए तब तक तुम मेरे आगमन की प्रतीक्षा करो। तो वशिष्ठ जी के चले जाने के बाद महान ब्राह्मण महर्षि गौतम ने आकर उनके काम को पूरा कर दिया। उधर महातेजस्वी वशिष्ठ भी इंद्र का यज्ञ पूरा कराने लगे। तो नरेश्वर राजा निमि ने उन ब्राह्मणों को बुलाकर हिमालय के पास अपने नगर के निकट ही यज्ञ आरंभ कर दिया। राजा निमि ने पाँच हजार वर्षों तक के लिए यज्ञ की दीक्षा ली।
इंद्रयज्ञावसाने तु वशिष्ठो भगवान् ऋषिः सकाशमागतो राज्ञो होत्रं कर्तुमनिन्दितः। तदनन्तरमथ पश्यत् गौतमेनाभिपूरितं कोपेन महताविष्टो वसिष्ठो ब्रह्मणः सुतः। स राज्ञो दर्शनाकाङ्क्षी मुहूर्तं समुपाविश। तस्मिन्नहनि राजर्षिर्निद्रयापहृतो भृशम्। ततो मन्युर्वसिष्ठस्य प्रादुरासीन्महात्मनः। अदर्शनेन राजर्षेर्व्याहर्तुम् उपचक्रमे। यस्मात् त्वमन्यं वृतवान् मामवज्ञाय पार्थिव। चेतनेन विना भूतो देहस्ते पार्थिवयिष्यति। उधर इंद्र यज्ञ की समाप्ति होने पर अनिंद्य भगवान वशिष्ठ ऋषि राजा निमि के पास होत्र कर्म करने के लिए आए। वहाँ आकर उन्होंने देखा कि जो समय प्रतीक्षा के लिए दिया था उसे गौतम ने आकर पूरा कर दिया था। यह देख ब्रह्म कुमार वशिष्ठ महान क्रोध से भर गए और राजा से मिलने के लिए दो घड़ी वहीं बैठे रहे। परंतु उस दिन राजर्षि निमि अत्यंत निद्रा के वशीभूत हो सो गए थे। राजा मिले नहीं। इस कारण महात्मा वशिष्ठ मुनि को बड़ा क्रोध हुआ। वे राजर्षि को लक्ष्य करके बोलने लगे, भूपाल निमे, तुमने मेरी अवहेलना करके दूसरे पुरोहित का वरण कर लिया है, इसीलिए तुम्हारा यह शरीर अचेतन होकर गिर जाएगा। ततः प्रबुद्धो राजा तु श्रुत्वा शापम् उदाहृतं ब्रह्मयोनिं मथोवाच स राजा क्रोधमूर्छितः। अजानतः शयानस्य क्रोधेन कलुषीकृतः। उक्तवान् मम शापाग्निं यमदण्डमिवापरम्। तस्मात् तवापि ब्रह्मर्षे चेतनेन विना कृतः। देहः स सुचिरप्रख्यो भविष्यति न संशयः। इति रोषवशादुभौ तदानीमन्योन्यं शपितौ नृपद्विजेन्द्रौ। सहसैव बभूवतुर्विदेहौ तत्तुल्याधिगत प्रभाववन्तौ।
तब राजा की नींद खुली। वे उनके दिए हुए शाप की बात सुनकर क्रोध से मूर्छित हो गए और ब्रह्म योनि वशिष्ठ से बोले, मुझे आपके आगमन की बात मालूम नहीं थी, इसीलिए सो रहा था, परंतु आपने क्रोध से कलुषित होकर मेरे ऊपर दूसरे यमदंड की भांति शापाग्नि का प्रहार किया है। अतः ब्रह्मर्षि, चिरंतन शोभा से युक्त जो आपका शरीर है वह भी अचेतन होकर गिर जाएगा, इसमें संशय नहीं है। तो इस प्रकार उस समय रोष के वशीभूत हुए वे दोनों नृपेंद्र और द्विजेंद्र परस्पर शाप दे सहसा विदेह हो गए। उन दोनों के प्रभाव ब्रह्मा जी के समान थे। इस प्रकार राजा निमि की इस कथा के साथ श्री वाल्मीकि निर्मित आर्ष रामायण आदि काव्य के उत्तरकांड में पचपनवा सर्ग यहाँ पर पूर्ण होता है। इत्यार्षे श्रीमद् रामायणे वाल्मीकिये आदि काव्ये उत्तरकांडे पंचपंचाशः सर्गः। ॐ श्री सीतारामचन्द्राभ्यां नमः।